हेलो मेरी यूट्यूब फैमिली, आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ प्याज और bhindi ki sabji, वो भी एकदम आसान तरीके से। bhindi ki sabji तो आपने बहुत बार खाई होगी, लेकिन आप लोग मेरे तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी को शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम भिंडी को धो करके कट कर लिए हैं और प्याज को भी हम कट कर दिए हैं और जो बीच का पार्ट है इसको हम अलग कर दिए हैं, इसका हम पेस्ट बनाएंगे। और देखिए यहाँ पर हम पेस्ट बनाने के लिए मिक्सर जार ले लिए हैं। अब इसमें डाल दिए हैं अदरक। अब यहीं पर डाल देंगे तीन हरी मिर्च। अब हम यहीं पर डाल रहे हैं चार पांच लहसुन की कलियाँ। अब हम डालेंगे प्याज। अब हम यहाँ पर डालेंगे बारीक कटा हुआ टमाटर। अब हम इसका पेस्ट बनाएंगे। और देखिए पेस्ट हम बना लिए हैं। अब हम प्याज को फ्राई करेंगे। प्याज को फ्राई करने के लिए यहाँ पर हम कढ़ाई चढ़ा दिए हैं गर्म होने के लिए। देखिए हमारा कढ़ाई भी गर्म हो गया है। अब इसमें डाल रहे हैं सरसों तेल और तेल को भी हम गर्म होने देंगे। और देखिए हमारा तेल भी गर्म हो गया है। अब इसमें डालेंगे जो प्याज काट के रखे थे इसको हम डाल देंगे और इसको हम मीडियम फ्लेम पर दो मिनट तक भूनेंगे। दो मिनट हो जाए तो हम इसको निकाल लेंगे। और देखिए दो मिनट हो गया है। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और देखिए प्याज को हम फ्राई करके निकाल लिए हैं। अब हम भिंडी फ्राई करेंगे। अब हम भिंडी को डाल देते हैं और गैस को हम मीडियम रखेंगे। अब इसमें डालेंगे एक छोटे चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच नमक और हम मिला देंगे। और भिंडी को हम दो मिनट तक फ्राई करेंगे। देखिए दो मिनट हो गया है, हमारा भिंडी अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और देखिए हम सब्ज़ी बनाएंगे। सब्ज़ी हम इसी कढ़ाई में बनाएंगे और इसमें हम तेल डाल देते हैं। तेल हमारा कम हो गया है। अब इसको हम गर्म होने देंगे। और देखिए हमारा तेल भी गर्म हो गया है। अब इसमें डाल देंगे जीरा। अब हम डालेंगे तेज़पत्ता और इसको हम हल्का भुनेंगे। ये जीरा और तेज़पत्ता अच्छी तरह से भुन गया है। अब इसमें डालेंगे जो पेस्ट तैयार किए हैं इसको हम डाल देंगे। इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और स्वाद अनुसार नमक और हम अच्छी तरह से मिला देंगे। अब हम गैस को हाई कर देंगे। अब हम इसमें हल्का पानी डालेंगे ताकि हमारा मसाला जले नहीं और हम मिला देंगे।
अब हम ढक के रख देंगे दो मिनट के लिए और हम गैस को मीडियम कर देंगे और हम बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि हमारा मसाला जले नहीं। और देखिए दो मिनट हो गया है, अब हम ढक्कन को हटा देंगे। देखिए हमारा मसाला एकदम अच्छी तरह से भुन गया है। अब इसमें डालेंगे जो प्याज फ्राई करके रखे थे, इसको हम डाल देंगे। और अब यहीं पर डाल देंगे भिंडी जो हम फ्राई करके रखे थे, इसको हम डाल दे रहे हैं। और हम अच्छी तरह से मिला देंगे। अब इसमें हम हल्का पानी डालेंगे ताकि हमारा सब्ज़ी जले नहीं और हम 10 से 15 सेकेंड तक हाई फ्लेम पर भूनेंगे। और देखिए 15 सेकेंड हो गया है और हमारा सब्ज़ी अच्छी तरह से भुन गया है। अब इसमें डालेंगे पानी। आप सबको जितना ग्रेवी चाहिए उतना ही पानी डालिएगा। हम अपने ग्रेवी के अनुसार पानी डाल रहे हैं और हम अच्छी तरह से मिला देंगे। अब हम पाँच मिनट के लिए ढक के रख देंगे और हम गैस को मीडियम रखेंगे। और देखिए पाँच मिनट हो गया है, अब हम ढक्कन को हटा देंगे। और देखिए हमारा सब्ज़ी बन करके तैयार हो गया है, अब हम गैस को बंद कर देते हैं। अब हम सर्व करते हैं। आशा करती हूँ कि आप सबको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। यदि पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट करना ना भूलिएगा। अब हम नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।